स्वागत है आप सभी का दोस्तो हमारी चैनल स्टड़ी विस्वाती में दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे लेशन प्लान नंबर 10 को लेकर के जो की आज का हमारा सब्जेक्ट है कॉमर्स और टॉपिक है हमारा जर्नल इसके पिछले वीडियो के बात की जा तो हमने लेशन प्लान नंबर 129 को लेकर के बात की थी जो की आपके कॉमर्स विशव से समन्दित थे तो अगर आप यह थर्ड समस्टर में हैं और आप अपने लेशन प्लान तयार कर रहें हैं commerce subject के लिए तो इसके लिए आप हमारी home page पी जाकर के वहाँ पर आप जैसे ही search करेंगे English में commerce के relation plan आपको 1 to 20 relation plan देखने को मिल जाएंगे जिसे देख करके आप अपने teaching के लिए relation plan तयार कर पाएंगे तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को सबसे पहले आप relation plan number यहाँ पर डालेंगे यानि relation plan number आप चाहें तो अपने according डाल सकते हैं या फिर आप copy भी कर सकते हैं उसके बाद date यानि दिनांग जिस भी date को आप relation plan बनाएंगे यहाँ पर वो date डालेगा आप date copy मत करिएगा सब्जक्ट की बात की जाए तो सब्जक्ट है आपका commerce period की बात की जाए यहाँ पर एर्थ पड़ा है आप अपने according first second third fourth जो चाहें डाल सकते हैं उसी तरह से आप duration यानि time period भी 30 to 45 minute डिवाइड करके लिख सकते हैं otherwise आप ऐसे ही चीज़े copy कर लिजिएगा class की बात की जाए तो class यहाँ पर आपकी 9th पड़ी है और 9th class में आज का हमारा topic है journal तो आज की इस वीडियो में हम इसी topic पे बात करेंगे सबसे पहले हम देखेंगे journal aim यानि आपके जो सामानी उदेश होते हैं जर्नल लेम की बात की जाए तो इसमें आप commerce subject से related journal information देंगे अपने students को इसमें आप first point लिखेंगे to enable the students to get general information about commerce second point है to develop knowledge and understanding of commerce third point है to develop an understanding and appreciation of commerce तो यह हो गया आपके journal aim जो की आपके subject से related थे उसके बाद हम देखेंगे specific aim specific aim की बात की जाए यह आपके विशिश्टू देश होते हैं इसमें आप topic से related special information देंगे अपने students को इसमें आपके तीन point रहेंगे cognitive, effective और psychomotor तो इन तीनों point के base पर आप topic से related information देते हैं अपने students को तो आप इन तीनों point को देख लीजें आप video post करके as it copy कर सकते हैं आगे हम देखेंगे tlm यानी teaching ads teaching ads की बात की जाए तो इसमें आप topic को पढ़ाते समय जो भी चीजे यूज़ करेंगे जैसे अपने chalk कर समाल किया देश्टर लपेट शामपर्ट कोई figure हो गया कोई आपका model हो गया diagram हो गया या फिर यहाँ पज़े से दिया है model of diary तो आप यह भी दिखा सकते हैं teaching ads में ठीक है तो आप इन पाइंटों को देख लीजे उसके बाद आएगा previous knowledge यानी पूर व्यान इसमें आप students से related previous knowledge के बारे में लिखेंगे इसमें आप लिखेंगे students have a basic knowledge about the topic तो यह है बच्चों का पूर व्यान जो कि उनके विशय से संबंदित है आगे हम इसी में देखेंगे introductory questions introductory questions की बात की जाए तो यह आपके प्रस्तावना प्रश्ण होते हैं इसमें आप पाठ से संबंदित संभाइद प्रश्ण बच्चों से निकलवाने के लिए introductory questions बनाते हैं इसके लिए आप तिंग कॉलम बनाएंगे serial number people teacher activity third रहेगा students response इसमें आप first questions बच्चों से पूछेंग इसमें first question है trade is commercially called student response में student answer देंगे trade is commercially called a business second question फिर आप पूछेंगे people who do business are called student response में student answer देंगे people who do business are called businessman फिर आप third question पूछेंगे name the system which business man adopt for calculating expenses student response में no response उनके लिए यह problematic question हो गया अब इस पर आप statement of the problem या statement of the aim लेकर के चलेंगे इसमें आप लिखेंगे students today we will study about journal तो यह हो गया आपका statement of the problem या statement of the aim जो की आपके topic से related आएगा उसके बाद हम देखेंगे presentation question presentation question की बात की जाए तो यह आपके प्रस्तुती करण प्रशन होते हैं इसमें आप पूरी तरह से present रहेंगे topic को start करने के लिए इसके लिए आप topic से related developing questions पूछेंगे उसके बाद आप explanation method का use करते हुए पूरे topic को समझाएंगे बच्चों को इसके लिए आप six column बनाएंगे serial number, teaching points, people teacher activity, फिर हैगा students response, फिर हैगा teaching method, फिर last आएगा six आपका blackboard work तो इससे आप six column बनाएंगे सबसे पहले teaching point में आप developing questions पूछेंगे इसमें आपका first question है calculating of daily expenses comes under which system of accounting students response में student answer देंगे journal, teaching method की बात कीज़ें तो यहाँ पर आप question answer method का use कर रहे हैं क्योंकि आप question पूछ रहे हैं और आपके students उनका answer दे रहे हैं second question फिर आप पूछेंगे what is journal, student response में no response उनकी लिए problematic question आगया इस पर आप explain करेंगे meaning of journal यानि journal क्या है तो जब आप explain करेंगे तो student response में students listen carefully, teaching method की बात कीज़ें तो आप lecture method का use कर रहे हैं और blackboard work की बात कीज़ें तो आप ऐसे ही journal is a book आप दिखा सकते हैं ठीक है तो आप इन चीजों को देख लीजिए आप वीडियो पॉस्ट करके edit copy कर सकते हैं फिर इसी में हम देखेंगे second developing question फिर आप डालेंगे second developing question इसमें आप first question पूछेंगे explain journal in your own words student response में student answer देंगे journal is a written account of what you have done each day ठीक है और teaching method की बात कीज़ें तो यहां first से आप question answer method का use करेंगे फिर आप second question पूछेंगे what are the merits of journals student response में no response उनके लिए problematic question आजाएगा इस पर आप merits of journal के बारे में explain करेंगे यानि इसमें आप बच्चों को समझाएंगे students response में students are listening carefully या listen carefully ठीक है और teaching method की बात की जाए तो आप lecture method का use करेंगे उसके बाद blackboard work आएगा जिसमें आप merits of journal को दिखा सकेंगे तो आप इन चीज़ों को देख लिजे आप video post करके एज़िटी copy कर सकते हैं और यहां पर आपके जो presentation question थे वो complete हो गए हैं आगे हम इसे में देखेंगे आपके comprehensive questions comprehensive questions की बात की जाए तो आपके बहुत प्रशन होत यानि इसमें आप बच्चों की mental ability को चेक करने के लिए comprehensive questions बनाते हैं इसके लिए आप topic से related कोई भी question दे सकते हैं जैसे कि इसमें first question दिया है give the definition of journal ठीक है second question है how do we do entries in journal ठीक है three है आपका explain the merits of journal in detail तो यह हो गया आपके comprehensive questions आगे हम देखेंगे blackboard summary यानि जिसे आप blackboard work कहते है blackboard work की बात की जाए तो इसमें आप black chart को काट करके white sparkler pen से चीजे बैसे ही mention करेंगे जैसे first page भी करते है date, class, subject, topic, period, duration और उसके बाद आप merits of journal को show कर सकते हैं ठीक है तो आप इन चीजों को देख लीजिए उसके बाद हम देखेंगे recapitulatory work या recapitulatory questions लेकिन उससे पहले आपक आएगा inspection work, inspection work की बात की जाए तो इसमें आप अक्षा का निरिक्षर करेंगे जब आपके छात्र या छात्रा है अपना blackboard work उतार रहे होंगे अपनी copy में या फिर कुछ read कर रहे होंगे class में, ठीक है, इसमें आप लिखेंगे students are listening carefully and noting down the important point from blackboard, तो इस तरह से आप inspection करेंगे class का, ठीक है, उसके बाद आएगा आपका recapitulatory questions, recapitulatory questions की बात की जाए तो इसमें आपके पुनरावृत्ति प्रशन होते हैं, यानि जिसे आप revision type question या अभ्यास कारी type question कहते हैं, इसमें आप पूरे topic का दुबारा से revision करवाएंगे class में, इसके लिए आप topic से related को भी question दे सक करते हैं, जैसे कि इसमें first question दिया है, write a note on journal, second question है explain the merits of journal, third question है give examples based on journal, तो इस तरह से आप recapitulatory questions बच्चों को class में देंगे, last में आएगा आपका homework यानि जिसे आप ग्रहकारी कहते हैं, इसमें आप बच्चों को घह से करने के लिए कोई भी question दे सकते हैं, topic से related, जैसे आप recap chapter letter type questions दे सकते हैं, या फिर आप चाहें तो fill in the blanks type, क्योंकि आपका commerce का है, तो आप सीधे सीधे question answer ही दीजिएगा, इसमें जैसे दिया है, write the meaning of journal in your own words, ठीक है, तो इस तरह से आप homework में देंगे, और बच्चे इसे करके लाएंगे, last में आप अपने subjective teacher से sign कराएंगे, हर एक lesson plan पर, ठीक है, इसके next video की बात की जाएंगे, lesson plan number 11 को लेकर के, जो की आपका subject रहेगा commerce और topic रहेगा check, तो इसे हम next video में cover करेंगे, तो I hope दोस्तों आप सभी को हमारा या वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको हमारा या वीडियो पसंद आया हो, अगर आपको हमारा या व कमेंट करना ना भूले, कमेंट के माध्यम से आपके जो भी प्रेशन है, आप उनका उत्तर पूछ सकते हैं, आप चाहें तो मुझे टेलेग्राम चैनल पर भी जाइन कर सकते हैं, मुझे मेरे नाम से स्टड़ी भी स्वाती के नाम से, जहां पर आपको सभी वीडियो का लि कर दो